कि यह दो कुशन इस दाट विए गिवन एक्वेशन यह हमारे पास एक एक्वेशन गिवन है और हमें बताने कि इसके रूट्स का नीचर हमारे पास कैसा होगा ठीक है तो हमारे पास एक्वेशन है यहां पर डेट 12 X की पावर 4 माइनस 5 X क्यूब प्लस 89 X स्क्वेशन माइनस 56 X प्लस 12 इक्वेशन गिवन है तो अगर मैं पूरी एक्वेशन को X स्क्वेशन से डिवाइड करता हूँ गिवाइडिग वाइग एक्स स्क्वेशन तो हमारे पास यहां से आ जाएगा 12 X स्क्ेशन माइनस 56 X प्लस 89 माइनस 56 ऐक्स पलस 12 ऐक्स स्क्वेशन ऊक्वेशन इक्वेशन तो अभर 12 x square 12 upon x square इन दोनों consider करते हैं इस में से अगर मैंने 12 common निकाल लिया तो हमारे पास bracket में बज़ जाएगा x square plus 1 by x square ठीक है अब minus 56 x and minus 56 by x इसको consider करते हैं अगर यहां से minus 56 common निकाल लिया तो bracket में हमारे पास बज़ जाएगा x plus 1 by x plus 89 equal to 0 ठीक है हमारे पास अब यहां पर x square plus 1 upon x square यह हमारे पास है a square plus b square की form जो कि हमारे पास equal होती a plus b का whole square minus 2ab ठीक है तो अगर यहां से हम इससे लिखना चाहें तो इससे लिख सकते हैं we can write at x square plus 1 upon x square equals to x plus 1 by x का whole square minus 2 into x into 1 by x यहां से cancel होके है हमारे पास equal आजाएगा x plus 1 by x का whole square minus 2 ठीक है तो हम इससे replace कर सकते हैं 12 into इससे replace कर सकते हैं ठीक है तो इससे लिख सकते हैं 12 into x plus 1 by x का whole square minus 2 minus 56 into में x plus 1 by x plus 89 equal to 0 ठीक है तो यहां से 12 को into करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 12 into में x plus 1 by x का whole square 12 into minus 2 यह हमारे पास minus 24 हो जाएगा यहां 89 minus 24 ठीक है और यहां हमारे पास है minus 56 into में x plus 1 by x ठीक है यहां से हमारे पास आजाएगा 12 of x plus 1 by x का whole square minus 56 into में x plus 1 by x 89 minus 24 हमारे पास equal होगा 65 के equal to 0 ठीक है यह हमारे पास 65 के equal आगे अब देख सकते हैं यह हमारे पास एक quadratic equation बन रही है अगर हम x plus 1 by x को t पूट कर देते हैं अगर हम x plus 1 by x को t पूट कर देते हैं तो यह हमारे पास quadratic equation बन जाएगी 12 t square minus 56 t plus 65 equal to 0 ठीक है यह हमारे पास एक quadratic equation बन गई अब इससे अगर हम solve करें तो हमारे पास आजाएगा अब अगर हम इसके factors बनाते हैं तो यहां हम लिख सकते हैं 12 into t square इसे हम split कर सकते हैं minus 30 t minus 26 t plus 65 equal to 0 में हम इसे इसमें split कर सकते हैं ठीक है तो इन दोनों terms में से अगर two common निकाल लिया हम ठीक है इन दोनों में से भी हमने five common निकाल लिया ह। तो तो यहां से बच जाएगा 6-6-13 इकोल तो जिरो तो हमारे पास यहां से फैक्टर बन जाएगे हमारे 60-13 इंटु में 2T-5 इकोल तो जिरो तो यहां से वारे पास T की एक वैल्यू आजाएगी 13 by 6 एंट T की एक वैल्यू आजाएगी 5 by 2 ठीक है तो T के अलिया था हमने X plus 1 by X तो हमारे पास X plus 1 by X की एक वैल्यू आगई है 13 by 6 और X plus 1 by X की एक वैल्यू हमारे पास आगे 5 by 2 ठीक है तो यहां से अगर इसे solve करते हैं तो हमारे पास आजाएगा X square plus 1 13X and यहां 6 into हो जाएगा हमारे पास ठीक है तो यहां से हमारे पास आजाएगा 6 X square plus 6 equals to 13X और we can write it as 6 X square minus 13X plus 6 equal to 0 ठीक है और यहां से हमारे पास आजाएगा X square plus 1 into 2 यहां 5X और यह हमारे पास आजाएगा 2 X square minus 5X minus sorry plus 2 equal to 0 यह हमारे पास दो quadratic equations बन गए हमारे पास इन दोनों को solve करके हम x की values निकालेंगे तो सबसे पहले हम इस equation को consider करते हैं इसके factors बनाएंगे तो हमारे पास आजाएगा minus 6x square minus 4x minus 9x plus 6 ठीक है यहां से अगर मैंने 2x common निकाल लिया तो हमारे पास आजाएगा 3x minus 2 और यहां से minus 3 common निकाल लिया तो हमारे पास आजाएगा 3x minus 2 equal to 0 ठीक है तो हमारे पास यहां से factors बनाएंगे 3x minus 2 into में 2x minus 3 equal to 0 तो x की हमारे पास यहां से 2 value आजाएगी 2 by 3 and 3 by 2 ठीक है तो यहां से अगर 2x common निकाल लिया तो हमारे पास bracket में आजाएगा x minus 2 और यहां से minus 1 common निकाल लिया तो bracket में x minus 2 equal to 0 तो यहां से हमारे पास टीक है है तो जो हमारे पास deprivation कि वत्ती हमें कि इसके चारों इसके चारों सॉलुशन हँरे पास आ यह री हमारे पास चारों सोलुशन से हैं अब ऑप्शेंज में चैक करते हैं कि हमारा कौ और hoje वु짜 करेक्ट है ठीक है तो सबसे पहली ऽاحक हार बाझे ओर फार्य and distinct roots हमारे पास यहां पर 4 real and distinct roots है निच्टिकर रूट है तो हमारा 1st option correct हो गहें इह part is a correct ठीक है 2nd part हमेंगेभी ङहां second question है 2 irrational roots Rorgt एक भी और हमारे पास तो second part हमारा correct निच्ट है C part हमारे पास है 1 integer root हमारे पास 2 integer root है ठीक है 1 integer root हो डारे पास तो हमारा C part भी correct हो गया and D part हमारे पास है two imaginary roots हमारे पास सारे real roots हैं एक भी हमारे पास imaginary roots नहीं है तो हमारे दो options correct है A and C this is our answer